Hello everyone, seven star kitchen पर आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ nariyal tel ke fayde. नारियल का तेल बहुत ही गुणकारी होता है। नारियल के तेल से शरीर को बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। ये बालों के लिए तो बहुत अच्छा होता ही है, इसके साथ साथ ये हमारे पूरे शरीर के लिए भी बहुत अच्छा होता है। आपकी समस्या चाहे बालों से संबंधित हो, स्किन से संबंधित हो या पूरे बॉडी से संबंधित हो, nariyal tel इन सभी समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखता है और ये मार्केट में हमें काफ़ी इकोनॉमिकल रेट में भी मिल जाता है। तो चलिए फिर हम जानते हैं नारियल के तेल से शरीर, सेहत, बाल और त्वचा को हम कैसे लाभ पहुंचा सकते हैं। होठों के फटने और ड्राइनेस को आप nariyal tel से दूर कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से होठ स्मूथ और soft बन जाते हैं। मच्छरों के काटने से कई बार स्किन में लाल चकत्ते और सूजन आ जाती है। इससे आपको बुखार, डेंगू, मलेरिया तक हो सकता है। मच्छरों के काटने से बचने के लिए आप nariyal tel को अपनी पूरी बॉडी पर लगा सकते हैं। इसके इस्तेमाल से मच्छर आपसे दूर भागते हैं और आप उनके आक्रमण से बच सकते हैं। नारियल का तेल नींद लाने में भी काफ़ी सहायक होता है। यदि आपको नींद न आने यानी अनिद्रा की शिकायत है, नारियल का तेल आप अपने कानों से मैल निकालने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। हमारे कानों में कभी-कभी मैल इतनी ज़्यादा जम जाती है कि वह काफ़ी कठोर हो जाती है, उसे आसानी से हम निकाल नहीं पाते। अगर आप मैल को निकालने के लिए कानों को ऐसे ही खोदते रहेंगे तो वह कानों के लिए काफ़ी घातक हो सकता है। इससे बचने के लिए आप एक ड्रॉपर में नारियल का तेल डालें और इसे अपने कान में डाल सकते हैं। इसका बेहतर रिजल्ट पाने के लिए आप तेल को हल्का सा गर्म करके भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से जो हमारी कान की मैल होती है वो काफ़ी नरम हो जाती है और वह अपने आप ही बाहर निकल जाती है। गर्मियों में कई बार लोग अपने शरीर की दुर्गंध से काफ़ी परेशान होते हैं। उन्हें दूसरों के सामने जाने या उनसे मिलने में काफ़ी कठिनाई होती है। नारियल के तेल के प्रयोग से आप शरीर से आने वाली दुर्गंध से बच सकते हैं। नारियल का तेल जलने में भी काफ़ी उपयोगी होता है। अगर आप जल गए हैं और आपकी स्किन पर छोटी-छोटी छींटें आ गई हैं तो सबसे पहले उस चोट पे कोई ठंडी चीज़ लगाएं और उसके बाद nariyal tel की एक हल्की सी परत लगाएं। जब तक आपको जली हुई स्किन पर आराम न मिल जाए यानी जलन होती रहे, तब तक आप हर एक घंटे के अंतराल पर उस स्किन पर नारियल का तेल का परत लगाते रहें। नारियल का तेल लगाने से स्किन पर जले का निशान नहीं रहता और स्किन से दाग धब्बे भी दूर हो जाते हैं। अगर आप पैरों की फटी एड़ियों से परेशान हैं, फटी एड़ियों को मुलायम बनाने के लिए नारियल का तेल बहुत ही अच्छा उपचार है। फटी एड़ियों से निजात पाने के लिए आप नारियल के तेल में चुटकी भर हल्दी को मिक्स करें और इसे अपनी एड़ियों पर लगाएं। इससे आपकी फटी एड़ियों की दरार जल्दी से भरने लगती है और आपकी एड़ियाँ सुंदर बन जाती हैं। कई बार हाथों में ड्राइनेस होने के कारण जो नाखूनों के बगल की स्किन होती है वह भी निकलने लगती है। नाखूनों के आसपास वाली स्किन पर नारियल का तेल लगाने से जो स्किन होती है वह निकलना बंद हो जाती है। नारियल के तेल से नाखूनों की अगर आप मसाज करें तो आपके नेल्स भी काफ़ी शाइनी बन जाते हैं। नारियल के तेल से उंगलियों की मसाज करने से इनका ब्लड फ्लो बना रहता है। सर्दियों में कई बार हाथ साबुन से धोने के बाद जो हमारे हाथ होते हैं काफ़ी ड्राई हो जाते हैं। हाथों की इस परेशानी से बचने के लिए भी आप nariyal tel का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप सर्दियों में हाथ धोएं तो हल्का सा नारियल का तेल अपने हाथों पर लगा लें।
ऐसा करने से जो आपके हाथों की स्किन है वो ड्राई नहीं होगी और आपके हाथ काफ़ी सुंदर दिखाई देंगे। नारियल का तेल सर्दी जुकाम से भी राहत दिलाता है। अगर आप सर्दी और जुकाम से बचे रहना चाहते हैं तो अपनी चाय या कॉफ़ी में कुछ नारियल के तेल की बूंदें मिलाकर पी सकते हैं। नारियल का तेल हमारे दिल के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। यह हमारे दिल को हेल्दी बनाए रखने में हमारी मदद करता है। यह हमारे बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ने से रोकता है और इसके साथ साथ ही हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है। ये धमनियों की सूजन को कम करता है, इसलिए आप अपने दिल को स्वस्थ रखने के लिए नारियल का तेल का इस्तेमाल अपने भोजन में ज़रूर करें। छोटे बच्चों को कई बार डायपर से रैशेज़ हो जाते हैं। ज़्यादा देर तक डायपर पहनाने से जो बच्चों की त्वचा होती है काफ़ी ड्राई हो जाती है, इसलिए आप डायपर के इस्तेमाल से पहले थोड़ा सा नारियल का तेल बच्चों को लगा दें तो ऐसा नहीं होगा। आप नारियल के तेल को मेकअप रिमूवर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप अपने मेकअप को उतारने में इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। कॉटन की रुई में नारियल के तेल को लगाकर अपनी स्किन पर हल्का हल्का रगड़ें, इससे आपका जो मेकअप है वह बहुत आसानी से उतर जाएगा। इससे आप वाटरप्रूफ मस्कारा और लाइनर तक भी साफ़ कर सकते हैं। नारियल का तेल स्क्रब के तौर पर भी यूज़ किया जा सकता है। नारियल के तेल में आप थोड़ी सी चीनी या नमक मिलाकर इसे हल्का हल्का अपनी स्किन पर रगड़कर डेड सेल हटाने में इसे यूज़ कर सकते हैं। कई बार स्क्रब करने की वजह से जो हमारी स्किन होती है वो काफ़ी ड्राई हो जाती है। अगर आप नारियल के तेल से स्क्रब करेंगे तो ऐसा नहीं होगा। नारियल का तेल नेचुरल एंटी एजिंग के रूप में भी काम करता है, यानी कि बढ़ती हुई उम्र में स्किन पर पड़ने वाली झुर्रियों से बचने में यह हमारी सहायता करता है। झुर्रियों से बचने के लिए नारियल के तेल में विटामिन ई का कैप्सूल मिलाएं और इसे झुर्रियों वाली जगह पर रात भर के लिए लगाएं और सुबह होते ही पानी से चेहरे को धो लें। इससे जो हमारे चेहरे की स्किन होती है वो काफ़ी टाइट हो जाती है, यानी कि झुर्रियाँ खत्म होने लगती हैं। आँखों के आसपास नारियल के तेल की कुछ बूंदें लगाकर मसाज करने से डार्क सर्कल भी दूर होते हैं। नारियल के तेल से मालिश करने से स्किन ग्लोइंग और मुलायम बनती है। मुंह की दुर्गंध दूर करने के लिए भी आप नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मार्केट में जो हमें माउथ फ्रेशनर मिलते हैं उसमें अल्कोहल और फ्लोराइड पड़ा होता है, जो कि हमारी सेहत के लिए काफ़ी हानिकारक हो सकते हैं। इसके हानिकारक प्रभाव से बचने के लिए आप मार्केट से बने हुए माउथ फ्रेशनर की जगह नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मुंह में नारियल का तेल भरकर कुल्ला करने से ये मुंह की दुर्गंध को दूर करता है और मुंह के बैक्टीरिया को भी नष्ट करता है। nariyal tel के इस्तेमाल से धूप से होने वाले सनबर्न से भी बचा जा सकता है। धूप में निकलने से पहले आप अपनी स्किन पर नारियल के तेल को अच्छी तरीके से लगा लें, इससे सनबर्न नहीं होता है और इसके साथ ही आपको पसीने से होने वाली बीमारियों से भी बचाता है। आप खाज खुजली और एक्जिमा को दूर करने के लिए भी इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल का तेल हमारी स्किन के लिए सर्दी व गर्मी दोनों में ही अच्छा होता है। नारियल के तेल को आप स्किन मॉइस्चराइज़र की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। यह हमारी स्किन में बहुत ही आसानी से अंदर तक चला जाता है, जिससे ये हमारी स्किन को काफ़ी नमी प्रदान करता है। नारियल का तेल ड्राई स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ड्राई स्किन से बचने के लिए और अपनी स्किन को soft बनाने के लिए आप नहाने से 15-20 मिनट पहले नारियल के तेल को पूरे बॉडी पर अच्छी तरीके से मसाज कर लें।
और बाद में ताज़े पानी से नहा लें। ऐसा करने से जो आपकी ड्राई स्किन होगी वो काफ़ी स्मूथ और मुलायम हो जाएगी। नारियल का तेल आप मोटापा दूर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। नारियल के तेल में बनाए गए भोजन को खाने से हमें लंबे समय तक भूख नहीं लगती। नारियल का तेल शरीर में फ़ैट को जमा होने से रोकता है, इसलिए आप खाना पकाने के लिए इस तेल का इस्तेमाल करें और अपने वज़न को बढ़ने से रोकें। नारियल का तेल हमारे पाचन तंत्र के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। यह हमारे पाचन क्रिया को काफ़ी तंदुरुस्त बनाता है। इसका हम अगर अपने भोजन में रेगुलर इस्तेमाल करें तो इसके रेगुलर इस्तेमाल करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। और इसके साथ ही नारियल का तेल डायबिटीज़ के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नारियल का तेल ब्लड शुगर को नॉर्मल बनाए रखने में हमारी मदद करता है, जिससे कि हम डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल के तेल को आप बाथरूम के क्लीनर के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। इससे आप बाथरूम में लगे हुए नल और शावर वगैरह को साफ़ कर सकते हैं। किसी कपड़े में थोड़ा सा नारियल का तेल लगाएँ और जो भी चीज़ आप साफ़ करना चाहते हैं, इस कपड़े से आप उसे स्क्रब करें। इससे वह चमक जाते हैं और एकदम नए जैसे लगने लगते हैं। जोड़ों में होने वाले दर्द के लिए भी आप नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जोड़ों में होने वाले दर्द से बचने के लिए आप तेल को हल्का सा गर्म करें और इससे अपने जोड़ों की मालिश करें। नारियल का तेल जोड़ों और मांसपेशियों में होने वाले दर्द को कम करता है और ये इसमें काफ़ी आराम पहुंचाता है। नारियल के तेल को आप शेविंग क्रीम की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप शेविंग करने जा रहे हैं तो शेविंग वाले एरिया पे थोड़ा सा पहले स्किन को गीला कर कर नारियल का तेल लगा लें। इससे जो आपकी शेविंग होगी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाएगी और शेविंग में होने वाले कट और बर्न से भी आप बच जाएँगे। वैक्सिंग और शेविंग के बाद nariyal tel लगाने से स्किन काफ़ी ग्लोइंग हो जाती है। नारियल के तेल को आप अंडर आर्म के लिए डिओड्रेंट की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि ये बालों के लिए किस तरीके से फ़ायदेमंद होता है। नारियल का तेल बालों को चमकदार बनाता है और उसकी ग्रोथ को भी बढ़ाता है। अगर आप बालों के झड़ने की समस्या से परेशान हैं और बालों में डेंड्रफ है तो नारियल का तेल आपकी मदद इसमें कर सकता है। नारियल में पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण जो होते हैं, वह हमारे बालों में डेंड्रफ को होने से रोकते हैं। ये हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और बालों में होने वाली समस्याओं को रोकता है। आप अपने बालों को सिल्की और मुलायम बनाने के लिए nariyal tel का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल के तेल में कढ़ी के पत्ते या फिर नीम के पत्ते मिलाएँ और इस मिश्रण को अच्छी तरीके से गर्म करें और उसके बाद इसे ठंडा करके पूरे सर की अच्छी तरीके से मालिश करें और पूरी रात सर में इसी तरीके से तेल को लगा रहने दें और सुबह होते ही अपने बालों को धोएँ, इससे आपके बाल शाइनी और सिल्की हो जाएँगे। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा उलझते हैं तो आप थोड़ा सा nariyal tel अपने हाथों पर लगाकर अपने बालों पर लगाएँ। इससे जो आपके उलझे हुए बाल हैं वह काफ़ी हद तक सुलझ जाएँगे। नारियल का तेल बालों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कंडीशनर का भी काम करता है। नारियल के तेल में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं।
इसके लिए आप अपने बालों की जड़ों में नारियल का तेल बहुत ही अच्छे तरीके से लगाएँ और इससे अपने बालों की मालिश करें। और गर्मियों के दिनों में सिर को ठंडक पहुंचाता है और बालों के रूखेपन को दूर करता है। तो ये थे हमारी बॉडी, स्किन और बालों को होने वाले nariyal tel ke fayde. तो चलिए इसे इस्तेमाल करते वक्त हमें किन सावधानियों को बरतना चाहिए वह भी जान लेते हैं। कुछ लोगों को nariyal tel से एलर्जी होती है। अगर वह अपनी स्किन पर इसे लगाते हैं तो उनकी स्किन जल्दी ही फट जाती है। इसलिए आप सबसे पहले थोड़ा सा nariyal tel अपनी स्किन पर लगा कर देख लें। अगर आपको किसी भी तरीके की इचिंग या प्रॉब्लम हो रही है तो आप nariyal tel का इस्तेमाल ना करें। नारियल के तेल को आप अपने सर में एक दिन से ज़्यादा ना लगा रहने दें। ऐसा करने से जो बाल होते हैं वह चिपचिपे हो जाते हैं और सर से बदबू आने लगती है। स्किन को नारियल का तेल सोखने में लगभग पंद्रह मिनट लगते हैं। नारियल के तेल की कुछ बूंदें ही अपने स्किन पर इस्तेमाल करनी चाहिए। ज़्यादा तेल के इस्तेमाल से जो बॉडी होती है वह चिपचिपी हो जाती है। नारियल के तेल को गर्म करने से इसके जो पौष्टिक तत्व होते हैं वह थोड़े कम हो जाते हैं। इसलिए आप nariyal tel को कभी भी पिघला रहे हैं तो इसे डायरेक्ट गर्म करने की बजाय पानी को हल्का सा गर्म कर लें और फिर उसमें nariyal tel को रखकर पिघलाएं। तो फ्रेंड्स, आज से ही आप नारियल का तेल इस्तेमाल करिए और अपनी सारी समस्याओं से छुटकारा पाइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।